Hello friends, welcome to my channel vibha Amit dot com में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज देखिए बहुत इजी डोरमेट बारह कलियों का मैं आपको बता रही हूँ, जो बहुत इजी है बनाने में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। ये हमारा डोरमेट है, काफ़ी बड़ा है, इसको हमने पहले से ही बना लिया था। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले इसमें हमने डाले हैं चालीस फंदे और चालीस फंदे डालने के बाद हमने इसको एक सिलाई यहाँ पे इसकी हमने एक सादी सिलाई बीन ली थी ऐसे ही। उसके बाद हमने यहाँ से स्टार्ट कर दिया, यहाँ से दूसरा कलर लगाना। और इस जगह से जब हमने दूसरा कलर लगाया है तो दो फंदे इस वाली लाइन में दो फंदे इस कलर के बीन लिए। और ध्यान रखें, कभी भी अगर आप दो कलर का बना रहे हैं, इसमें तो मल्टी कलर लगा हुआ है, अगर दो कलर बना रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, इसमें बीच में जो है लाइट कलर लगाइए, बाहर डार्क कलर लगाइए, उससे बहुत अच्छा इसका लुक खुल के आता है। तो इसमें देखेंगे यहाँ से हम पहले एक सिलाई बीन लिया, बीनने के बाद यहाँ से हम दो फंदे इस वाले कलर में इस कलर के दो फंदे बीनेंगे और इधर से दो फंदे हम छोड़ते हुए जाएँगे, मतलब जो हमने बीने थे उसके दो फंदे हम नहीं बीनेंगे, उसके दो फंदों के पहले से ही हम वापस आ जाएँगे। और यहाँ से जैसे दो बीने थे तो हम यहाँ पे चार फंदे बीन लेंगे, चार फंदे बीनेंगे। उसी तरह यहाँ पे भी फिर से दो फंदे छोड़ देंगे तो यहाँ चार फंदे छूट जाएँगे। और इसी तरह बार बार जितने यहाँ बढ़ाएँगे दो यहाँ पे कम कर देंगे, यहाँ पे बढ़ाएँगे, यहाँ पे कम कर देंगे। यही प्रोसेस करते हुए हम कंटिन्यू यहाँ लास्ट में जितना बचता है वहाँ पे आके हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे हम दो दो फंदे फिर से इस वाले कलर के, हमको ये वाली सिलाई नहीं बीननी है, यही इसी कलर को हमें दो दो फंदे यहाँ से कम करते हुए और जिस तरह हमने यहाँ पे बढ़ाया था उसी प्रोसेस में दो दो फंदे हम इसको कम कर देंगे। कम करते हुए हम ऊपर की साइड जाएंगे और यहाँ पे जब लास्ट में दो फंदे बचते हैं या वन फंदा बचता है, आपने किस तरह से कभी भी फंदा लें उसमें एक फंदा न रहे, जोटा फंदा तो कभी ना रखें। तो यहाँ पे एक फंदा जब बचता है तो उसके बाद हम सारे फंदों को जो यहाँ पे छूटे थे और यहाँ पे उनको हम एक साथ पूरे दूसरे कलर से बीन लेंगे जो आपको यहाँ पे कलर लगाना है। तो इसको लगाने के बाद आप फिर से वही प्रोसेस करेंगे जो यहाँ पे किए थे, कंटिन्यू इसी तरह प्रोसेस करते हुए यहाँ पे आएंगे और इस जगह पे आके हम फिर उसी तरह बीनते हुए चलेंगे। अब इसी जिस प्रोसेस से हमने इसको बनाया था उसी प्रोसेस से हम बनाते हुए पूरा बारह कलियों का यहाँ पे बनाएंगे। कभी हम सोचे कि हमारा डोरमेट पूरा नहीं होगा तो नहीं, जब आपकी बारह कलियाँ पूरी हो जाएंगी तो डोरमेट कंप्लीट हो जाएगा और आपका डोरमेट बनके रेडी हो जाएगा। ये देखिए हमने बनाया है जो बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये देखिए अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप मुझे बताइए, मैं इसको आपको बना के दिखा दूँगी। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, अगर आपको अच्छा लगा तो बताइएगा, मैं बना के दिखा दूँगी। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो please like and subscribe my channel. और एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि आप लोग बार बार सब्सक्राइब का बटन मत दबाया करिए, क्योंकि वो बार बार दबाने से अनसब्सक्राइब हो जाता है। तो प्लीज़ एक बार ही सब्सक्राइब का बटन दबाइए और सब्सक्राइब कर लेंगे तो मेरे आने वाले हर चैनल, हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाएंगे। उसके लिए नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। और ये देखिए डोरमेट, अगर आपको अच्छा लगा तो please like and subscribe my channel. Okay friends, bye bye.